नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी नियुक्ति नियमावली पर सुनवाई तेईस को। Jharkhand राज्य कर्मचारी चयन आयोग की नियुक्ति नियमावली को चुनौती देने वाली याचिका पर Jharkhand हाईकोर्ट में तेईस अगस्त को सुनवाई होगी। रमेश हांसदा एवं अन्य ने याचिका दायर कर नियुक्ति नियमावली को चुनौती दी है। बुधवार को सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से समय देने और मामले की सुनवाई अगले माह करने का आग्रह किया गया, जबकि प्रार्थी की ओर से जल्द सुनवाई करने का आग्रह किया गया। प्रार्थी का कहना था कि Jharkhand में निकलने वाली नियुक्तियों पर इस नियमावली का असर पड़ सकता है। इस पर अदालत ने 23 अगस्त को सुनवाई निर्धारित की। बता दें, याचिका में कहा गया है कि जेएसएससी की संशोधित नियमावली की वजह से अभ्यर्थियों के मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है। नई नियमावली की वजह से वे चयन प्रक्रिया से बाहर हो गए हैं। नियमावली की शर्तों की वजह से प्रार्थी सहित अन्य सामान्य वर्ग के छात्र आवेदन नहीं कर पा रहे हैं, जिन्होंने राज्य के बाहर से संस्थान से दसवीं व बारहवीं की परीक्षा पास की है। कोरोना की चौथी लहर 20 से 30 साल के सबसे ज़्यादा मरीज। Ranchi में कोरोना की चौथी लहर में संक्रमण का सबसे अधिक असर युवाओं पर हुआ है। कुल संक्रमितों की तुलना में बत्तीस फीसदी संक्रमण 20 से 30 साल आयु वर्ग के युवाओं में हुआ है। ये सभी युवा कॉलेज और कामकाजी ग्रुप के हैं। वहीं कुल संक्रमितों की तुलना में Ranchi में 30 से 45 आयु वर्ग के 25 फीसदी लोग अब तक संक्रमित हुए। इसके अलावा 45 से 60 साल तक के लोगों में संक्रमण दर चौबीस प्रतिशत रही। वहीं इस बार Ranchi में 60 से अधिक साल के सिर्फ 16 फीसदी बुजुर्ग ही संक्रमण के चपेट में आए। बता दें, इस बार की लहर में 15 साल तक के महज चार फीसदी बच्चे ही संक्रमण की चपेट में आए हैं। शिक्षा मंत्री ने केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री से कहा, बंद हो जाएगा एमडीएम। वित्तीय वर्ष 2022-23 में मध्याह्न भोजन और समग्र शिक्षा अभियान के लिए केंद्र से चार माह की राशि नहीं मिली है। इससे मध्याह्न भोजन संचालन में परेशानी हो रही है। अगर जल्द राशि नहीं दी गई तो मध्याह्न भोजन बंद हो जाएगा। यह बात राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने मंगलवार को केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी से कही। बता दें, गिरिडीह के बगोदर में कार्यक्रम के दौरान जगरनाथ महतो ने केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री से बात की। राज्य को राशि नहीं मिलने के मामले को केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री ने गंभीरता से लिया है। उन्होंने मंत्रालय के अधिकारियों से मामले में पूरी जानकारी ली। इसके बाद उन्होंने शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को फोन किया। उन्होंने जगरनाथ महतो को बताया कि एक सप्ताह में राज्य को राशि उपलब्ध करा दी जाएगी। बजट की पचहत्तर प्रतिशत राशि उपलब्ध करा दी जाएगी।
नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज की अधिसूचना पर रोक। Jharkhand सरकार ने नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज को लेकर बड़ा निर्णय लिया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज के अवधि विस्तार के प्रस्ताव को विचाराधीन प्रतीत नहीं होने के बिंदु पर अनुमोदन दे दिया है। वर्ष उन्नीस में नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज की शुरुआत हुई थी। उसके बाद तत्कालीन बिहार सरकार ने वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज की अवधि विस्तार किया था। मुख्यमंत्री ने जनहित को ध्यान में रखते हुए नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज को पुनः अधिसूचित नहीं करने के प्रस्ताव पर सहमति प्रदान की है। नेतरहाट फील्ड फायरिंग पर रोक के बाद जनजातीय समुदाय में खुशी देखी जा रही है। पूजा सिंघल की पेशी, न्यायिक हिरासत अवधि 31 तक बढ़ी। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार में बंद निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल को बुधवार को ईडी कोर्ट में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पेश किया गया। उनके साथ जेल में बंद सीए सुमन कुमार और बर्खास्त जूनियर इंजीनियर राम विनोद प्रसाद सिन्हा को भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पेश किया गया। तीनों की न्यायिक हिरासत अवधि 31 अगस्त तक बढ़ा दी गई है। बता दें, तीनों की पेशी अब अदालत में 31 अगस्त को ही होगी। पूजा 11 मई से जेल में हैं, जबकि राम विनोद प्रसाद सिन्हा को ईडी ने कोलकाता से 17 जून 2020 को गिरफ्तार किया था, तब से वह जेल में हैं। ट्रैफिक एसपी को पदस्थापित करने के लिए सांसद ने सीएम को लिखा पत्र। रांची के सांसद संजय सेठ ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से रांची में ट्रैफिक एसपी पदस्थापित करने की मांग की है। उन्होंने रांची, जमशेदपुर, धनबाद व बोकारो में पुलिस आयुक्त का पद सृजित करने की मांग की है। उन्होंने लिखा है कि रांची में बढ़ते वाहनों के कारण यातायात व्यवस्था चरमराई है। ट्रैफिक एसपी नहीं होने से यातायात व्यवस्था और भी बेपटरी होती दिख रही है। एक ओर सरकार रांची को स्मार्ट सिटी बनाने और यहां के ट्रैफिक व्यवस्था को अत्याधुनिक करने की दिशा में कदम बढ़ा रही है, वहीं दूसरी तरफ यहां ट्रैफिक एसपी का ही नहीं होना बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। जाम में एम्बुलेंस, स्कूल बस जैसे वाहन भी कई बार फंस जा रहे हैं। अस्पताल से शमशान घाट तक जीएसटी। कांग्रेस। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने केंद्र सरकार पर महंगाई को रोकने में विफल होने का आरोप लगाया है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर और कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम ने संयुक्त रूप से प्रेस वार्ता कर आरोप लगाया है कि महंगाई कम करने के नाम पर सत्ता में आई भाजपा ने सत्ता हासिल होते ही महंगाई से लड़ने के लिए जनता को छोड़ दिया और अपने व्यवसायी मित्रों का काम करने में जुट गई। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि वर्ष 2013-14 में आम चुनाव के पूर्व नरेंद्र मोदी देश के युवाओं और आम लोगों के सामने महंगाई कम करने व बेरोजगारी दूर करने के वादे कर रहे थे। सत्ता में आते ही पूरी स्थिति बदल गई।
Jharkhand में खुल रहे 22 ई एफआईआर थाने। राज्य में अब ऑनलाइन एफआईआर के मामले में त्वरित कार्रवाई होगी। अब जिलों में समन्वय के लिए अलग से एक एक थाने का सृजन हुआ है, जिसके शुरू होते ही ऑनलाइन शिकायतों पर तुरंत पुलिस की सक्रियता बढ़ जाएगी। पुलिस मुख्यालय से मिली जानकारी के अनुसार खूंटी व रामगढ़ को छोड़ शेष सभी 22 जिलों के मुख्यालय में एक एक यानी कुल 22 ई एफआईआर थाना का सृजन किया गया है। इन थानों में वाहन चोरी, संपत्ति संबंधित विवाद व गुमशुदा बच्चों के मामले, घरों में चोरी आदि से संबंधित जल्द दर्ज होंगे। Jharkhand के किसान अब खेतों में नैनो यूरिया का करेंगे छिड़काव। मृदा वैज्ञानिकों के तीन वर्षों के शोध में नैनो यूरिया का फसल पर प्रभाव बेहतर एवं उत्साहजनक पाया गया है। Jharkhand के किसान काफ़ी जागरूक हैं, लाभ दिखने पर किसी तकनीकों को अपनाने में हिचकिचाते नहीं हैं। नैनो यूरिया एक तरल उर्वरक है। इसके उपयोग से उर्वरक लागत में कमी व अधिक उपज मिलने के साथ साथ प्रदूषण का प्रभाव भी कम पाया गया है। इसके प्रयोग से अन्य उर्वरकों की उपयोगिता क्षमता एवं उपज क्षमता में बढ़ोतरी के साथ फसल गुणवत्ता में सुधार भी देखा जा रहा है। उक्त बातें बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर ओंकारनाथ सिंह ने कही। बता दें, उन्होंने कहा कि सही मायने में नैनो यूरिया तरल उर्वरक आने वाले वर्षों में Jharkhand के किसानों के लिए वरदान साबित हो सकती है। होमगार्ड अभ्यर्थी पैदल पदयात्रा पर निकले। धनबाद से कई होमगार्ड अभ्यर्थी Jharkhand की राजधानी रांची के लिए पैदल निकल पड़े हैं। दरअसल पिछले पाँच वर्षों से 735 अभ्यर्थी अपनी नियुक्ति की मांग को लेकर आंदोलनरत हैं। ये होमगार्ड अभ्यर्थी पिछले 40 दिन से धनबाद के रणधीर वर्मा चौक पर धरना दे रहे हैं, लेकिन जब इनकी मांग पर कोई ध्यान नहीं दिया गया तो धरना पर बैठे सभी होमगार्ड अभ्यर्थी नियुक्ति की मांग को लेकर राजधानी रांची के लिए पैदल निकल पड़े। बता दें कि पिछले पाँच सालों से ये होमगार्ड अभ्यर्थी अपनी नियुक्ति की मांग को लेकर लगातार आंदोलनरत हैं, लेकिन इनकी मांग पूरी नहीं की गई है। धन्यवाद।